Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में मैं आपको थ्री अपडेट्स देने वाला हूं। फर्स्ट अपडेट मद्रास हाईकोर्ट में चल रहे NMC rule 50 percent private seat on government fees के बारे में है। दूसरा अपडेट PG counseling के बारे में है और तीसरा अपडेट ईडब्ल्यूएस केस जो सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उसके बारे में है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप Counseling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary, MBBS, BDS सभी कोर्सेज के लिए बुक अवेलेबल है। इसको आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने कट ऑफ, seat Matrix 2022 में आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, कौन से स्टेट का क्या Counseling प्रोसेस है, सर्विस बॉन्ड के बारे में जानकारी, डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी, सब कुछ इस बुक में अवेलेबल है। जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे मद्रास हाई कोर्ट में चल रहे NMC रूल के केस के बारे में। तो इसका डिसीजन अभी तक इस वीक में नहीं आया है और अब ये नेक्स्ट वीक में ही आएगा। ये केस मंडे की कॉज लिस्ट में भी लिस्टेड नहीं है। हो सकता है एडिशनल लिस्ट में ऐड किया जाए, लेकिन ज़्यादातर पॉसिबिलिटी यही है कि इसका डिसीजन ट्यूसडे और वेडनेसडे को आ सकता है। जैसे ही इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता देता हूं कि केरला हाई कोर्ट ने केरला स्टेट में ये NMC रूल लागू करने के लिए साफ मना कर दिया है। अब देखते हैं कि मद्रास हाई कोर्ट का क्या डिसीजन रहता है इस रूल के बारे में। जो दूसरी अपडेट है वो PG counseling के बारे में है। ये फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट होनी थी, मगर कुछ सीट्स इंक्रीज होने के कारण इसको पोस्टपोन कर दिया गया था और अब ये 19 सितंबर 22 से स्टार्ट होने जा रही है। हालांकि MCC ने वेबसाइट पर इसके बारे में अभी तक न्यू शेड्यूल पब्लिश नहीं किया है, मगर इसके बारे में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने ट्वीट करके ये बताया है कि ये 19 सितंबर से स्टार्ट होने जा रही है। नेक्स्ट अपडेट सुप्रीम कोर्ट में चल रहे ईडब्ल्यूएस केस के regarding है, जिसका डिसीजन सेवन्थ ऑफ सितंबर 22 को आने की पॉसिबिलिटी है। तो ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स थे कि मद्रास हाई कोर्ट वाले डिसीजन का क्या हुआ, PG की Counseling कब स्टार्ट हो रही है, ईडब्ल्यूएस वाले केस की क्या अपडेट है। तो मैंने सोचा इसके बारे में एक वीडियो ही बना दिया जाए। तो ये इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।